अजवाइन को मेरे बताए तरीके से खा लें। पुराने से पुराना दर्द, हड्डियों का दर्द हो, चाहे कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम हो या शरीर की कमज़ोरी हो, गैस, एसिडिटी, खाना हजम नहीं होना, मतलब आप कह सकते हैं सौ बीमारियों की एक दवा है अजवाइन। तो मेरे बताए तरीके से अजवाइन का सेवन आपको करना, किस किस तरीके से कर सकते हैं और किस बीमारी में कैसे करना है, सारी इन्फॉर्मेशन अपने यूट्यूब फैमिली के लिए लेकर आई हूँ। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कैरम सीड कहते हैं, ये छोटे छोटे से दाने हम सब के रसोई घर में होते हैं। जब खाना हजम नहीं होता ना, कई बार खट्टी डकार आती है, बदहजमी हो जाती है, गैस बनती है या ब्लॉटिंग होती है, तब घर वाले यही कहते हैं एक चुटकी अजवाइन ले लो, ठीक हो जाएगा। और वाकई में ये चीज़ बिल्कुल ठीक हो जाती है। ये हम लोग सबका खुद का अनुभव है। आज सारी चीज़ें वीडियो में शेयर करूंगी कि कैसे कैसे लेना है। अजवाइन के साथ यदि हम कलौंजी डाल कर लेते हैं, कलौंजी का पानी जिसे मंगरेल कहते हैं, इसे ब्लैक क्यूमिन सीड भी कहते हैं। यहाँ पर मैंने one tablespoon carom seed, one tablespoon black cumin seed, जिसे कलौंजी और अजवाइन कहते हैं, दोनों को मिक्स कर लिया है। एक गिलास पानी में रात भर भिगा कर रखें। सुबह उठकर इस पानी को गर्म करके आप पी लीजिए, छान कर पी लीजिए। पुराने से पुराना हड्डियों का दर्द, मांसपेशियों की अकड़न जकड़न बिल्कुल समाप्त होगी। दिन भर आप एनर्जेटिक फील करेंगे। इस ड्रिंक को थोड़ा स्वादिष्ट बनाने या अजवाइन का फाका लगा रहे हैं, अजवाइन खा रहे हैं केवल सूखी, एक टुकड़ा गुड़ का डाल लीजिए। गुड़, जी हाँ, जो कि हम सबको पसंद होता है, हमारे मीठा खाने की इच्छा भी पूरी हो जाती है, साथ ही साथ गुड़ बहुत फ़ायदा करता है, हड्डियों को मजबूत बनाता है, खून की कमी को दूर करता है, हमें एनीमिक होने से बचाता है गुड़ का सेवन। यहाँ पर गुड़ को छोटे टुकड़ों में काट रही हूँ और इस जैगरी का इस्तेमाल करिए, देखिए क्या रिजल्ट मिलेगा मेरे परिवार को। गुड़ में भरपूर मात्रा में आयरन होता है, कैल्शियम फास्फोरस से भरपूर होने के कारण हमें जोड़ों का दर्द, गठिया, अर्थराइटिस से बचाता है, हमारे हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाता है। इसे जब भी खून की कमी होती है ना तो डॉक्टर यही सलाह देते हैं, शक्कर की जगह गुड़ का इस्तेमाल करें, गुड़ का सेवन करें। एक चम्मच कलौंजी और अजवाइन के इस मिक्सचर को मैंने इस बर्तन में डाला है। एक गिलास पानी डालिए, अच्छी तरह से बॉईल होने दीजिए, 10 मिनट तक उबाल लीजिए। छान कर अगर आप इसे पियेंगे ना, पुराने से पुराना आपका हड्डियों का दर्द गायब हो जाएगा। जिन्हें भूख नहीं लगती है, पेट ठीक से साफ नहीं रहता, पूरे समय कब्ज़ की शिकायत रहती है, उन्हें भी ये ड्रिंक या अजवाइन का सेवन कलौंजी के साथ ज़रूर करना चाहिए। कलौंजी के बारे में एक कहावत है, मंगरेल के बारे में एक कहावत है, मौत को छोड़कर सारी बीमारियों को दूर करता है कलौंजी का सेवन। जी हाँ, 100 बीमारियों की एक दवा है।
अच्छी तरह से स्लो फ्लेम पर बॉईल करना है, छान लीजिए। <clears throat> सुबह पिए, खाली पेट पिए, ज़्यादा बेस्ट है। सिप ले लेकर पिए, थोड़ा गरम गरम पिए। <clears throat> वैसे भी जिन्हें गठिया अर्थराइटिस की समस्या है, उन्हें ठंडी चीज़ों से परहेज करना चाहिए, गर्म चीज़ों का ही सेवन करना चाहिए। देखिए, ड्रिंक अच्छी तरह से उबल रहा है, छान कर आपको इसे पीना कमाल का रिजल्ट देगा। मांसपेशियों की अकड़न जकड़न दूर होगी, शारीरिक थकावट दूर होगी, आप दिन भर चुस्ती फुर्ती महसूस करेंगे, यानी एनर्जेटिक फील करेंगे। छान लीजिए और फिर पीजिए। चाय कॉफ़ी के पहले ऐसा नहीं कि चाय पी लिया फिर पिया, वो रिजल्ट नहीं मिलेगा। किसी भी रेमेडी को यदि हम सुबह लेते हैं, खाली पेट लेते हैं, तो वो ज़्यादा अच्छा अपना असर दिखाती है। कलौंजी और मेथी बहुत ही ज़्यादा ताकतवर बीज हैं, सुपर फूड कहा जाता है, इन्हें इतने फ़ायदेमंद होते हैं। पेट पूरी तरह से साफ होगा। दिन भर हमें बड़ा ख़राब लगता है यदि पेट साफ नहीं होता तो कब्ज़ की समस्या दूर होगी। लंबे समय तक कब्ज़ की समस्या को नज़रअंदाज ना करें, नहीं तो धीरे-धीरे कब्ज़ की समस्या बवासीर का रूप ले लेती है और हम ज़्यादा परेशानी में पड़ जाते हैं। इसलिए रोज़ पेट का साफ होना बहुत ज़रूरी है। कुछ नहीं कर पाते तो एक चुटकी अजवाइन खा लीजिए, गैस की समस्या दूर होगी, खट्टी डकार की समस्या दूर होगी, आपको जोड़ों के दर्द से राहत दिलाएगा अजवाइन का सेवन। जितने दिखने में छोटे दाने हैं उतने ही कमाल के दाने हैं। सभी उम्र वाले पिए। जो लोग वजन को घटाना चाहते हैं वे अजवाइन के साथ सौंफ का पानी बनाकर पीजिए। जी हाँ, दो चम्मच अजवाइन, दो चम्मच सौंफ को मिक्स करके किसी बॉटल में स्टोर कर लें। सुबह उठकर एक चम्मच इस मिक्सचर को गर्म पानी में डालिए, उबालिए या फिर आप गर्म पानी में डालकर रख दीजिए। थोड़ी देर बाद आप इसे पी लीजिए। देखिए, अजवाइन और सौंफ का सेवन आपके शरीर में जमी हुई चर्बी को तेज़ी से पिघलाने का काम करेगा, यानी कि मोटापा कंट्रोल में आएगा। इसी तरह से कभी-कभी आप अजवाइन को एक चुटकी ले लें, साथ में थोड़ा सा गुड़ ले लें और इसका भी सेवन करना स्टार्ट करें। गठिया, अर्थराइटिस, ज्वाइंट पेन की समस्या दूर होगी। शरीर में जो पूरे समय दर्द रहता है वो समस्या भी दूर होगी। इसके साथ ही साथ अपने परिवार के लिए अजवाइन का तेल बनाकर दिखा रही हूँ, जो कि बहुत फायदेमंद है। शरीर की किसी हिस्से की नस दब गई है या लकवा जैसी बीमारी में भी अजवाइन के तेल के मालिश करने से जो हमारी नसें सिकुड़ गई हैं, बेजान हो गई हैं जो नस, उन नसों में भी जान आ जाएगी यदि अजवाइन के तेल से मालिश करना स्टार्ट करेंगे। दिन में एक बार अजवाइन के तेल से मालिश करें। स्लो फ्लेम पर इस तेल को पका लीजिए जब तक कि अजवाइन का अर्क इस तेल में ना आए। आप चाहें इस ऑयल को ज़्यादा बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं, कोई डर नहीं है, कोई ख़राब नहीं होगा।
मैंने थोड़ा ही बनाकर दिखाया है अपने परिवार को। कभी कभी चाहे तो लहसुन डाल लें, परंतु कई लोगों को गार्लिक की बैड स्मेल लगती है, इसलिए मैंने आज यहाँ गार्लिक नहीं डाला है। इस अजवाइन के तेल को पैरों में कहीं लचक आ गई है, मोच आ गई है, वहाँ पर भी मालिश करें। हड्डियों में कहीं सूजन आ गई है, घुटने ठीक तरह से मुड़ते नहीं हैं, वेरिकोज वेन की समस्या है या शरीर की कोई हिस्से की नस काम नहीं कर रही है, दब गई है, वहाँ पर दिन में एक बार इस तेल से ज़रूर मालिश करें। और अच्छे रिजल्ट के लिए जब मालिश करें तो अजवाइन के तेल को हल्का सा गर्म कर लीजिए ताकि तेज़ी से ये अपना असर दिखा सके। अभी मैंने आपको सिर्फ हाथों पर मालिश करके दिखाया है, कभी हाथों में लचक आ गई है तो आप लगा सकते हैं इस तेल को। बच्चों को भी मालिश करें, बच्चे अगर कहीं गिर गए हैं तब भी इससे मालिश कर सकते हैं। वीडियो को लाइक, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब करें।